Hello friends, welcome back to Sandhya flavour junction. तो आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ ये ट्राई कलर के सैंडविच, जो कि बहुत ही टेस्टी बने हैं और हमने इनको किस तरह से बनाया है ये हम आगे वीडियो में देखेंगे। जैसे कि अभी Republic Day आ रहा है और हम सब जानते हैं कि बच्चों के स्कूल में एक्टिविटीज़ के लिए ट्राई कलर का लंच बॉक्स में कुछ ना कुछ हमारे को देना होता है। तो मैंने सोचा क्यों ना ये जो अभी Republic Day पे हम कुछ आने वाले दिनों में Republic Day के अकॉर्डिंग ट्राई कलर की ही कुछ रेसिपीज़ डालेंगे। तो उनमें से मैं ये रेसिपी लेकर आई हूँ जो कि बहुत अच्छे सैंडविच बने हैं और हमने घर के सामान से और बहुत जल्दी से इन बना करके इनको तैयार कर लिया है। तो इनको किस तरह से हमने बनाया है वो मैं आपको आगे दिखाती हूँ। तो सबसे पहले हमने ट्राई कलर के लिए ग्रीन कलर बनाना है और ग्रीन कलर के लिए मैंने लिया है ये चार से पाँच हरी मिर्च ली है, ये थोड़ी सी मैंने अदरक ली है, थोड़ा सा हरा धनिया लिया है। इसकी हम पीस लेंगे ग्रीन चटनी जैसे कि हम घर में बनाते हैं। तो इस तरह से मैंने चटनी ये बना करके तैयार कर ली है। ये हो गया हमारा ग्रीन कलर जो कि हम सैंडविच में यूज़ करेंगे। आगे हम ऑरेंज कलर बनाते हैं। तो ऑरेंज कलर बनाने के लिए मैंने ले ली है ये वीबा की मेयोनीज। तो इसको हमने पहले मैंने इसमें बर्गर भी बनाए थे, उसी मेयोनी को मैंने ले लिया है। अब इसके लिए मैंने ये एक चम्मच मेयोनी इसमें डाल लिए कटोरी में और ऑरेंज कलर के लिए इसमें हम थोड़ा सा मिला लेंगे केचप। तो टमाटो केचप मैं इसके अंदर मिला दूंगी। ये मैंने एक चम्मच मेयोनीज ली है तो मैंने इसमें दो चम्मच के करीब इसमें मेयोनीज में टमाटो केचप मिला लिया है, जिससे इसका एक अच्छा सा ऑरेंज कलर बन करके तैयार हो गया है। जैसे कि आप देख सकते हैं अच्छा डार्क कलर इसका आ चुका है। तो बस हमारा ये ऑरेंज कलर बना करके हमने तैयार कर लिया है। अब आपको मैं दिखाती हूँ कि कितना डिफरेंस था पहले के कलर में और अब के कलर में। आप देख सकते हैं कि चम्मच में पहले वो हल्का लाइट कलर है और इसमें केचप मिलाने के बाद डार्क ऑरेंज कलर बना करके हमने तैयार कर लिया है। और इसी के साथ में मैंने ले ली है ये मेयोनीज बर्गर की वाइट, जिसको हम लगाएंगे ब्रेड के ऊपर। और मैंने जो ब्रेड ली है उसके मैंने किनारे नहीं काटे हैं, लेकिन अगर आप चाहते हैं तो किनारे इसके काट सकते हैं। ऊपर से मैंने इस पे लगा ली है ग्रीन कलर की ये चटनी और चटनी को हम अच्छी तरह से इसके ऊपर लगा देंगे इस तरह से भर भर के, ताकि जो कलर है हमारा अच्छी तरह से ब्रेड पे आ जाए। जो हमारा सैंडविच है अच्छी तरह से हमारा इसका कलर जो है आना चाहिए। तो ग्रीन कलर इस पे हमने लगा लिया है। अब ऊपर से लगाएंगे हम इसके ऊपर वाइट स्लाइस दोबारा से और इसके ऊपर लगाएंगे हम वाइट मेयोनी इस तरह से। इसको भी अच्छी तरह से हम मेयोनी को इसके ऊपर पूरी ब्रेड के ऊपर स्प्रेड कर लेंगे अच्छी तरह से। और वाइट लेयर भी अच्छी तरह से लगाने के बाद एक स्लाइस हम इसके ऊपर और रख देंगे और इसके ऊपर लगाएंगे जो हमने ऑरेंज कलर ट्राई कलर के लिए बनाया था मेयोनी का, वो लगाएंगे। और मेयोनी इसमें अच्छी तरह से भर भर के हमने लगानी है ताकि अच्छा सा इसका टेस्ट आए और एक अच्छा सा कलर इसका हम तैयार कर पाए, जैसे कि फ्लैग का कलर होता है इस तरह से।
तो बस अच्छी तरह से हमने ये मेयोनीज को भी लगा लिया है इसके अंदर। और अब इसके ऊपर एक स्लाइस हम ऊपर से और लगा देंगे क्योंकि हम इसको ग्रिल करेंगे अच्छे से। ये अच्छे से स्प्रेड हो चुका है। अब इस तरह से हमने लगा लिया है। अब अगर आप चाहते हैं तो इस सैंडविच को इस तरह से भी आप यूज़ कर सकते हैं, लेकिन मैंने पैन पर थोड़ा सा बटर लगाकर इसको गरम कर लिया था। इससे इसकी जो साइड है अच्छी तरह से सिक जाएँगी और जो हमारा सैंडविच है वो बहुत अच्छा लगेगा। तो इस तरह से मैंने बटर को रख दिया था इसके अंदर और ब्रेड को मैं अच्छी तरह से इसमें सेक लूँगी इस तरह से। तो हम देख सकते हैं कि अच्छी तरह से इसमें एक लेयर आ चुकी है इस तरह और ये ब्रेड अच्छे से क्रिस्पी और सीख चुकी है और अच्छा ऐसा एक सैंडविच इसका बन चुका है। तो इसको अच्छी तरह से दोनों साइड से सेक लूँगी इस तरह से, फिर मैं आपको दिखाती हूँ। तो बस सैंडविच हमारा बना करके हमने तैयार कर लिया था। अब इसको बीच में से इस तरह से हम काट देंगे सैंडविच शेप में और मैं आपको इसका दिखाती हूँ कलर कितना ज़बरदस्त इसका कलर आया है ट्राई कलर के लिए। ये देखिए, बहुत अच्छे सैंडविच बना करके हमने तैयार किए थे और बच्चों को बहुत पसंद आए थे। तो आप भी अपने टिफ़िन में इस तरह से इसको बना सकते हैं और बच्चों को दे सकते हैं लंच बॉक्स में। अब मैं इसको आपको सर्व करके दिखाती हूँ कि मैंने इसको किस तरह से डेकोरेट करके बच्चों को दिया था और किस तरह से मैंने डेकोरेट किए। तो मैंने ये बनाया है ट्राई कलर मेयोनीज से ही और ये मेरे सैंडविच बना करके हमने तैयार कर लिए हैं। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई है तो प्लीज़ चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर से करिएगा और मेरी रेसिपी आप अपने फ्रेंड्स के साथ में शेयर भी ज़रूर करिएगा। और इस रिपब्लिक डे पे आप इस रेसिपी को ज़रूर से अपने घर में ट्राई करिएगा, बच्चों को बना करके दीजिएगा और घर में अगर मेहमान आए तो आप उनके सामने भी रख सकते हैं और आप इसको एज ए स्नैक्स भी खा सकते हैं। तो मैं अब चलती हूँ, मिलूंगी आपको एक नई रेसिपी के साथ में, वो भी रिपब्लिक डे के उपलक्ष्य पे होगी। तो मेरे चैनल पे आप देखते रहिए इसी तरह से रिपब्लिक डे की कुछ स्पेशल वीडियोस। तो मिलेंगे जल्दी से एक नई रेसिपी के साथ में, तब तक के लिए okay, bye bye, thanks for watching.